नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? दिवाली की छुट्टियों में आपने खूब मज़े किए होंगे और आशा करती हूँ कि आप बिल्कुल स्वस्थ होंगे। तो चलिए आज हम बात कर लेते हैं दिवाली की छुट्टियों के इतने मज़े के बाद थोड़ी सी पढ़ाई की बात कर लेते हैं और डिस्कस करते हैं आज की वर्कशीट वर्कशीट नंबर 54 जिसमें हम बात करेंगे भारत के प्रमुख पतन और अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतनों के बारे में। प्यारे बच्चों, जब भी हम पतन की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में एक ही कॉमन मिस्टेक होती है कि हम बंदरगाह और पतन दोनों को एक ही समझ लेते हैं। हमें लगता है कि बंदरगाह भी वही है जहाँ पर जहाज़ आते हैं और पतन भी वही है जहाँ पर जहाज़ आते हैं। फिर इन दोनों को अलग-अलग नाम क्यों दिया गया? जबकि प्यारे बच्चों, इसमें बहुत माइनर सा डिफरेंस होता है। हम अपने मैप वर्क पर चलने से पहले यह जान लेते हैं कि बंदरगाह और पतन में क्या अंतर होता है। सबसे पहले बात करते हैं बंदरगाह की। बंदरगाह जो होती है वह जलयानों व जहाज़ों के तट पर आने जाने व ठहरने के स्थान को कहते हैं, जबकि पतन समुद्र तट पर वह अंतःस्थल जहाँ पर जहाज में माल उतारा एवं चढ़ाने का काम किया जाता है। बंदरगाह में केवल जहाज आते हैं, जाते हैं और ठहरते हैं, लेकिन पतन के अंदर केवल सामान का उतार चढ़ाव होता है। यदि हमने कहीं से सामान आयात किया है तो हम सामान को उतारते हैं और यदि हमने कहीं पर सामान को निर्यात करना है तो हम सामान उसके अंदर भेजते हैं। बंदरगाह जो है वो दोनों तरह के होते हैं, प्राकृतिक और कृत्रिम। ये प्राकृतिक भी होते हैं और इनका निर्माण भी किया जा सकता है, लेकिन जो पतन होते हैं वो केवल और केवल कृत्रिम होते हैं, वो प्राकृतिक नहीं होते। हमें जहाँ पर ज़रूरत होती है, जहाँ पर आवश्यकता महसूस होती है, हम वहीं पर पतनों का निर्माण कर लेते हैं। तो ये कृत्रिम होते हैं, प्राकृतिक नहीं होते। उसके बाद जो बंदरगाह है वहाँ पर जल की गहराई अधिक होनी चाहिए, केवल उसी जगह पर बंदरगाह का निर्माण हो सकता है, जबकि पतन के लिए ऐसी किसी भी शर्त का होना आवश्यक नहीं है। यानी पतन का निर्माण करने के लिए हमें जल की अधिक गहराई की आवश्यकता नहीं होती।
जो प्राकृतिक तट बंदरगाह है उसके लिए ज़रूरी है कि जो समुद्र का तट है, जो तट रेखा है, वो कटी फटी होनी चाहिए ताकि जहाज़ जो है आसानी से वहाँ पर आए और ठहर सके। लेकिन पतन के लिए तट का कटा फटा होना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। हमें एकदम से स्मूथ चाहिए ताकि वो आसानी से जहाज़ वहाँ पर खड़ा हो सके और हम सामान की लोडिंग और अनलोडिंग आसानी से कर सकें। बंदरगाह में जहाज़ को काफ़ी टाइम तक सुरक्षित रखा जा सकता है, लेकिन पतन में हम जहाज़ को ज़्यादा दिन तक सुरक्षित नहीं रख सकते। अब आप अच्छे से समझ गए होंगे कि बंदरगाह और पतन दोनों में क्या अंतर होता है। अब हम कर लेते हैं मैप वर्क की बात कि आपको कौन-कौन सी पतन जो है वो आपको भरने हैं। ये हमारी सारे पतन हैं, लेकिन आपको सारे नहीं करने हैं। आपके सिलेबस में कुछ ही हैं, वही आपको करने हैं और वही आपको मानचित्र में भरने हैं। तो जो आपको मानचित्र में भरने हैं वो मैं टिक कर रही हूँ। जो जो मैं टिक कर रही हूँ आपको केवल वही भरने हैं। सबसे पहले है कांडला, उसके बाद है मुंबई, फिर है मैंगलोर, इसको न्यू मैंगलोर और मैंगलोर दोनों नामों से जाना जा सकता है। इसके बा-, बाद बीच में रह गया है मार्मा गोवा, फिर है कोचीन, तूतीकोरिन, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप और Haldia. Once again I repeat, याद रखने हैं आपको कांडला, मुंबई, मार्मा गोवा, न्यू मैंगलोर और मैंगलोर, कोचीन, तूतीकोरिन, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप और हल्दिया। यही आपको याद करने हैं और यही आपके सिलेबस में है। इतने ही पतन की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। अब हमारी आज की वर्कशीट में दूसरा है हवाई पतन। हवाई पतन एक तरह से हवाई अड्डे ही होते हैं, उन्हें को हवाई पतन कहा जाता है या विमान क्षेत्र भी आप कह सकते हैं। तो हवाई अड्डा या विमान क्षेत्र वह स्थान होता है जहाँ पर कोई भी वायु वाहन जैसे वायुयान यानी कि एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर इत्यादि उड़ान भरते और उतरते हैं। हम विमानों को यहाँ पर भंडारण भी कर, कर सकते हैं और एक विमान क्षेत्र में विमान के उड़ने के लिए एक उड़ान पट्टी अवश्य होती है, हेलीकॉप्टर के लिए हेलीपैड होता है और जहाँ से इनकी उड़ानों को कंट्रोल किया जाता है वहाँ से एक टर्मिनल इमारत भी होती है।
अब हम अपने आपके सिलेबस के जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं। हवाई पतन दो तरीके के होते हैं, एक राष्ट्रीय और एक अंतर्राष्ट्रीय। तो राष्ट्रीय वो होते हैं जो अपने अपने देश के अंदर हवाई सेवाएँ प्रदान करते हैं और अंतर्राष्ट्रीय वो होते हैं जो दूसरे देशों से यात्रियों को लाना, सामान लाना, ले जाना और भारत के यहाँ से दूसरे देशों में ले जाना आदि की सेवाएँ प्रदान करते हैं। आपको जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे याद करने हैं वो हैं दिल्ली। दिल्ली के अंदर है अंतर इंदिरा गांधी। मुंबई मुंबई में छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन। चेन्नई चेन्नई में है मीनांग मीनाकम्बकम अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन। कलकत्ता कलकत्ता में है नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन। उसके बाद है अमृतसर अमृतसर में है राजा सांसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन। और हैदराबाद हैदराबाद में है राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन। अब हमें इन पतनों को अपने मानचित्र में भी दिखाना है। यहाँ पर बात कर लेते हैं अपने अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतनों की। अमृतसर अमृतसर में है राजा सांसी हवाई पतन, आपको यहाँ पर भरना है। दिल्ली दिल्ली के अंदर है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। उसके बाद है मुंबई मुंबई में है छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। उसके बाद है हमारा चेन्नई, जहाँ पर है मीनांकम मीनामकम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। उसके बाद है हमारा कोलकाता, जहाँ पर है नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। यहाँ पर आपको पांच दिख रहे हैं, अमृतसर, नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। अभी एक रह गया है जो है हैदराबाद में। हैदराबाद का मैंने अगले में दिखाया है, ये रहा। यहाँ पर आप देख सकते हैं राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा हैदराबाद। तो आपको पांच पतन याद करने हैं। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दिल्ली में, छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन मुंबई, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन हैदराबाद, मीनमबाकम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा चेन्नई, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोलकाता और यहाँ पर अमृतसर में है राजा सांसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो पाँच हवाई पतन आपको या, याद रखने हैं और इन्हीं को आपको मानचित्र में भर के दिखाना है। तो प्यारे बच्चों, ये आपकी आज की वर्कशीट थी। मुझे आशा है आपको अच्छे से समझ आई होगी। Thank you.